हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Learn with Toppers पे। मैं राजेंद्र सिंह आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। और आज का जो हमारा टॉपिक है बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत खास है, क्योंकि आज हम बात करेंगे हमारा जो नया संसद भवन बना है, सेंट्रल विस्टा जिसको हम बोलते हैं, और उसके बारे में बात करेंगे। और क्योंकि अभी इसका उद्घाटन हुआ नहीं है, पर अभी से ये जो है चर्चाओं का विषय बन गया है, कहीं लेके इसको क्रिटिसिज्म करा जा रहा है और कहीं जो है तारीफ करी जा रही है। तो क्या पूरा मैटर है और क्या इसका इतिहास है कि पुरानी बिल्डिंग क्यों हमको चेंज करके नई बिल्डिंग बनानी पड़ी, क्या प्रॉब्लम थी पुरानी बिल्डिंग के अंदर और उद्घाटन के लिए क्या प्रॉब्लम चल रही है, तो सारी बातें डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है ये। तो देखिए, चर्चाओं का विषय क्यों है, तो ज्यादातर अभी इसका जो है क्रिटिसिज्म करा जा रहा है। क्यों करा जा रहा है? क्योंकि इसका उद्घाटन जो है वो माननीय प्रधानमंत्री श्रीमान नरेंद्र मोदी जी के द्वारा करा जा रहा है और ये चर्चाओं का विषय बन गया है, क्योंकि ऐसा कहा गया है कि जो हमारे देश के जो प्रथम नागरिक हैं वो हमेशा राष्ट्रपति होते हैं, और क्योंकि इतनी बड़ी बिल्डिंग का इनॉग्रेशन हो रहा है तो वो राष्ट्रपति जी के द्वारा होना चाहिए, पर इसका इनॉग्रेशन जो है प्रधानमंत्री जी खुद कर रहे हैं। तो ये लेके कहीं ना कहीं कांग्रेस के अंदर नाराजगी है। और मल्लिकार्जुन खड़गे जो वहां के कांग्रेस के अभी प्रेसिडेंट है, जो प्रेसिडेंट है कांग्रेस के, उन्होंने ट्वीट भी करा है कि she alone the represent government, opposition and every citizen alike, she is the first citizen and inauguration of the new parliament building by her will symbolise government commitment to democratic values and constitutional priority. कि अगर राष्ट्रपति अगर इसका उद्घाटन करते हैं तो उससे जो है देश की डेमोक्रेटिक वैल्यू जो है शो होगी, ना कि प्राइम मिनिस्टर के द्वारा करने पर होगी। और इसको सपोर्ट भी करा है शशि थरूर जी जो है, ये इसको सपोर्ट भी कहते हैं और उन्होंने कहा सही है कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 60 और 111 ये स्पष्ट करते हैं कि राष्ट्रपति संसद के प्रमुख है। अब देखिए अनुच्छेद 60 के बारे में यहाँ पे बात करी गई है, तो अनुच्छेद 60 किसके लिए, तो शपथ से रिलेटेड जो है ओथ एंड अफर्मेशन जो है उससे रिलेट करता है 60, और आर्टिकल 111 जो इन्होंने लिखा है वो कंसेंट की राष्ट्रपति को अगर जैसे कोई विधेयक पसंद नहीं आता है तो वो रि-, वापस रिकंसिडरेशन के लिए वापस भेजते हैं, तो वो आर्टिकल 111 उसके साथ में डील करता है। तो कहीं ना कहीं जो है मुहिम छिड़ चुकी है कि कौन सी पार्टी इसके अंदर पार्टिसिपेट करेगी इनॉग्रेशन फंक्शन के अंदर और कौन सी पार्टी नहीं करेगी। तो एक पूरा एक प्रोसेस करा गया और इन्होंने जो है काफी सारी पार्टीज ने इसके अंदर साइन कराया कि वो अटेंड करेंगे, काफी सारी पार्टीज ने जो इन्विटेशन है उसको एक्सेप्ट नहीं करा। तो ये आपके सामने लिस्ट दिख रही होगी। तो ये वो 16 पार्टियां हैं जिन्होंने अभी तक बता दिया है कि वो इसके अंदर जो है एक्सेप्ट करेंगे। इसका इन्विटेशन जो आया है parliament की बिल्डिंग का, तो वो इन्विटेशन उन्होंने एक्सेप्ट करा है। मेन जिसके अंदर बीजेपी है और बाकी सारे नाम आप यहाँ पे देख सकते हैं, प्रेसिडेंट का इनका नाम लिखा हुआ है। पर वहीं बहुत सारी पार्टियां ऐसी है जिन्होंने साफ सुथरे शब्दों में मना कर दिया है कि हम इस प्रोग्राम को जो है वो अटेंड नहीं करेंगे। और मुख्य मुख्य तौर पे देखें तो 19 ऐसी पार्टियां हैं जिन्होंने साफ सुथरे शब्दों में कह दिया है कि वो इसको अटेंड नहीं करेंगे। जिसमें बड़ी बड़ी पार्टी अगर अपन बात करें तो इंडियन नेशनल कांग्रेस के अंदर है, तृणमूल कांग्रेस के अंदर है, जनता दल यूनाइटेड है, आम आदमी पार्टी है, नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी है और समाजवादी पार्टी, और ऐसी बहुत सारी पार्टियां जो है इसके अंदर शामिल है जिन्होंने साफ सुथरे शब्दों में मना कर दिया है। और दो पॉलिटिकल पार्टी ऐसी भी है जैसे भारत राष्ट्र समिति बीआरएस और ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिम जो है ये पार्टी है एआईएमआईएम, इन्होंने अभी तक अपना कंसेंट बताया नहीं है कि वो इस पार्टी को, इस जो फंक्शन है इसको ज्वाइन करेंगे या नहीं करेंगे। पर इन 19 पार्टी ने क्लियर अपना बता दिया है कि वो इस पार्टी, इस जो फंक्शन को है उसको ज्वाइन नहीं करेंगे।
तो क्यों हमको ये बनाना पड़ा उसके बारे में थोड़ी सी बात करते हैं, क्यों अभी नई बिल्डिंग बनाई, पुरानी बिल्डिंग में क्या प्रॉब्लम थी उसके बारे में सारी बात करते हैं। तो देखिए, पुराना आपने देखा ही होगा संसद भवन कुछ हमारा इस तरीके से मिलता है, पर क्योंकि जब भारत आजाद हुआ तो ये बिल्डिंग ऑलरेडी उससे पहले बनी हुई थी और ये बिल्डिंग जो है वो अंग्रेजों के द्वारा बनी गई थी और द करंट parliament building जो है वो ब्रिटिश कॉलोनियल एरा की बिल्डिंग है, जिसको काउंसिल हाउस के रूप में डिजाइन करा गया 1927 के अंदर और ये फिर भारत की आजादी के बाद में जो है भारत को सौंप दिया गया। अब जब भारत आजाद हुआ और भारत ने अपना संविधान बनाया तो हमने दो हाउसेज बनाए, लोकसभा और राज्यसभा, और ये जो बिल्डिंग थी वो दो हाउसेज के लिए नहीं बनी हुई थी, है ना। तो after the Indian independence it was converted into parliament house of the country and the existing building was not design accommodate the two houses legislature, कि दो हाउसेज के लेजिस्लेचर को अकोमोडेट करने के लिए बिल्डिंग सफिशिएंट नहीं थी। और उसमें दूसरी प्रॉब्लम क्या हुई कि जब ये बिल्डिंग हमारे पास बनी और जब इंडियन गवर्नमेंट को ये हैंड ओवर हुई तो इस बिल्डिंग रिलेटेड ना तो कोई डॉक्यूमेंट दिए गए, ना कोई इसका मैप दिया गया कि हमने क्या-क्या मटेरियल इसके अंदर यूज करा है, क्या इसका नींव का स्ट्रक्चर है, कुछ भी डॉक्यूमेंटेशन नहीं बताया पाए। तो जब हमारे पास एग्जिस्टिंग बिल्डिंग का कोई डॉक्यूमेंट नहीं होगा तो हम मॉडिफिकेशन उसको कर नहीं पाएंगे प्रॉपर कि किस, अ, किस रिगार्डिंग हमको मॉडिफिकेशन करना है। तो इसका जो मैं आपको जो बता रहा था कि no record document of the original design of the existing parliament building was handed over by the British government to the government of India at the time of independence. तो जब आजादी के समय हमको जो है इससे रिलेटेड कोई भी डॉक्यूमेंटेशन हमको दिए नहीं गए, जिससे हमें पता नहीं था कि मॉडिफिकेशन किस लेवल तक हम कर सकते हैं इसके अंदर। पर फिर भी क्योंकि हमें जरूरत थी तो हमें करनी थी और हमने इसके अंदर मॉडिफिकेशन करी भी। हमने दो फ्लोर का एक आउटर सर्कल जो है वो इसके अंदर बनाया 1956 के अंदर। Outer circle part of the existing parliament building जो है हमने कंस्ट्रक्ट करा। पर उससे प्रॉब्लम क्या हुई, तो उससे जो मेन सेंट्रल हॉल का जो डोम है वो छुप गया और जो नेचुरल लाइटिंग संसद भवन के अंदर आती थी, parliament के अंदर जो आती थी, वो आना बंद हो गई। तो हमें क्या करना पड़ा कि आर्टिफिशियल लाइट्स के लिए हमको लाइट्स का यूज करना पड़ा। तो ये बहुत सारी प्रॉब्लम हो गई थी कि due to the construction of this floor the dome of central house was hidden and the appearance of the front part of the original building change, appearance भी चेंज हो गया सामने से, and the lattice window reduce the natural light in the chambers of the both houses of the parliament. जो मैं आपको बता रहा हूं कि नेचुरल लाइट जो है वो आना कहीं ना कहीं जो है इस parliament के अंदर बंद हो गई थी। और सिर्फ यही कारण नहीं है, देखिए इसके अंदर बहुत सारे कारण भी हैं। इसके अंदर आप बात करेंगे सिटिंग कैपेसिटी की, तो सिटिंग कैपेसिटी की जो स्थिति है तो वो क्या है कि करंट india parliament के अंदर 545 लोकसभा एमपी जो है होते हैं, पर यहाँ की सिटिंग कैपेसिटी इतनी है नहीं। देखिए अभी हुआ क्या है कि हमने क्या कर रखा है कि हमने जो है सांसदों की संख्या को रोक रखा है। हमने 1971 के बाद से सांसदों की संख्या नहीं बताई कि 1971 के अंदर जो सेंसस हुआ था उसके बाद में हमने डीलिमिटेशन कर दिया था, कि परिसीमन कर दिया था कि इसके बाद अभी नहीं बढ़ाएंगे। अब कब तक नहीं बढ़ाएंगे, तो हमने डिसाइड करा गया कि हमने कहा कि 2026 के बाद में जो भी पहला सेंसस होगा फर्स्ट सेंसस जो भी होगा, पहली जनगणना जो भी होगी 2026 के बाद में। अब क्योंकि 10-10 साल में चल रही है तो हम मान के चलते हैं कि 2031 के अंदर अगर पहली जनगणना हो, जनगणना होती है तो उसके आधार पर नया परिसीमन करा जाएगा और नए एमपीज जो है वो बनाए जाएंगे, क्योंकि अभी जो एमपी है वो 1971 की जनसंख्या के आधार पर है और 1971 की जनसंख्या और आज के समय में हम बात करें 2023 की जनसंख्या में बहुत ज्यादा अंतर आ चुका है। पर आज भी आप देखेंगे तो एमपी की सीट 1971 के हिसाब से फिक्स है, पर क्योंकि 2031 के अंदर जब जनसंख्या होगी वापस तो उसके आधार पर एमपी की संख्या जो है वो बदलेगी, और अगर एमपी की संख्या बदलती है तो उससे कहीं ना कहीं एमपीज बढ़ेंगे लोकसभा के, और लोकसभा के बढ़ेंगे, राज्यसभा के भी एमपी बढ़ेंगे, पॉपुलेशन बढ़ेगी, तो उनको फिर बैठाएंगे कहां पे, क्योंकि उनको बैठाने की जगह नहीं है। हमारे संविधान के अंदर एक प्रावधान ये भी है कि प्रेसिडेंट चाहे तो ज्वाइंट हाउस, जो दोनों हाउसेस की जो है कंबाइंड मीटिंग बुला सकते हैं। हमारे जो पुरानी बिल्डिंग है, जो एग्जिस्टिंग बिल्डिंग है, उस बिल्डिंग के अंदर कोई भी हॉल में इतनी कैपेसिटी नहीं है कि हम दोनों हाउसेस की एक कंबाइंड मीटिंग जो ज्वाइंट जो बैठक होती है वो कर सकें, तो उतनी भी जगह नहीं थी। जो भी हम आपको बता रहे हैं कि due to this there is has been demand increase representation in the Indian parliament, जो मैं आपको बता रहा हूं कि इंक्रीज होंगे तो उसके बाद में हमारे पास में जो है स्पेस नहीं है यहाँ पे बैठाने का, कि on the expansion of the numbers of members of parliament is lifted, then there is not enough space in the existing building to seat the MPs coming after that. तो जो नए सांसद बढ़ेंगे, जो नए नंबर्स बढ़ेंगे, उनको बैठाने की हमारे पास में प्रॉपर जगह नहीं है। और जो मैं आपको बता रहा हूं कि देखिए हो क्या रहा है और क्या हो रहा है कि क्योंकि दिल्ली, अगर आप बात करें भारत की आज़ादी के समय उन्नीस सौ सैंतालीस समय, तो उस समय पॉपुलेशन इतनी थी नहीं, पर हुआ क्या कि दिल्ली राजधानी बना और राजधानी बनने के बाद में केंद्र सरकार वहां पे आई और डेवलपमेंट जो है वो जो राजधानी के अंदर डेवलपमेंट ज्यादा होगा, तो हुआ क्या कि दिल्ली की जो सरफेस है, जो लैंड है, उसके ऊपर प्रेशर कंटिन्यू बढ़ता गया, और जब धरती के ऊपर प्रेशर बढ़ता है तो अर्थक्वेक आने के चांसेस ज्यादा होते हैं। और यही हालत यहाँ पे भी है। अगर आप देखेंगे ना तो अर्थक्वेक सेफ्टी जो है वो अभी यहाँ पे अश्योर्ड नहीं है पुरानी बिल्डिंग के अंदर, इसलिए हमने जो नई बिल्डिंग बनाई है वो उसके अंदर अर्थक्वेक सेफ्टी का बहुत ज्यादा ध्यान रखा गया है। और देखिए जो हमने बात कर दी कि नई बिल्डिंग के अंदर तो अर्थक्वेक सेफ्टी है ही, उसके अंदर अगर आप बात कर रहे हैं ना पुरानी बिल्डिंग के अंदर जो एग्जिस्टिंग बिल्डिंग है, तो दिल्ली जो है अर्थक्वेक जोन 2 के अंदर आता है। हमने भारत को 5 जोन के अंदर बांट रखा है, पर अर्थक्वेक दिल्ली जो है वो 2 के अंदर आता है। पर आज के टाइम पे क्या हो गया है कि काफी सेंसिटिव हो गया, अर्थक्वेक जोन 4 पे चला गया है, based on the geological movement of the national capital. जो मैं आपको बता रहा हूं कि कंटिन्यू बर्डन जो है बढ़ता जा रहा है और बढ़ते बढ़ते जो हमारा अर्थक्वेक का जोन 4 आ गया है। और experts believe that due to the increase burden on the surface of Delhi, the movement of the geological system have increase further. ये जियोलॉजी क्योंकि बर्डन कंटिन्यू बढ़ता जा रहा है और ये जो जियोलॉजिकल सिस्टम है ये और बढ़ता जाएगा और आने वाले टाइम के अंदर अर्थक्वेक जोन 5 के अंदर भी जा सकता है। और अर्थक्वेक जोन 5 बहुत ज्यादा अर्थक्वेक आने के चांसेस हो जाते हैं वहां पे, क्योंकि इतना ज्यादा प्रेशर कंटिन्यू बढ़ रहा है। इसलिए भी कहीं ना कहीं हमको एक नई बिल्डिंग बनानी थी जो अर्थक्वेक प्रोन बिल्डिंग, जहां पे अर्थक्वेक से रिलेटेड फैसिलिटी जो है करी जाए। और क्योंकि पुरानी बिल्डिंग के हमको डॉक्यूमेंट्स दिए ही नहीं गए थे, देखिए जब भी बिल्डिंग का मैन्युफैक्चरिंग होता है कोई भी बड़े लेवल पे, तो उसके लिए अर्थक्वेक के मेजर्स करे जाते हैं कि क्या क्या आपने अर्थक्वेक से बचने के लिए मेजर्स करे गए हैं। और जैसे कि हमने बात करी कि जब हमको हैंड ओवर करी गई पुरानी parliament, तो हमने कोई भी हमको डॉक्यूमेंट दिए नहीं गए, तो हमको ये भी नहीं पता कि इस बिल्डिंग के अंदर जो है अर्थक्वेक के रिगार्डिंग क्या सेफ्टीज है, है ना, कि स्ट्रक्चर उसका कैसा है, कि अर्थक्वेक अगर आता है तो क्या क्या मेजर्स करे जा सकते हैं, तो कोई डॉक्यूमेंट थे ही नहीं। तो इसलिए भारत सरकार ने कहा कि हम एक नई बिल्डिंग बनाते हैं और नई बिल्डिंग को जो है एकदम अर्थक्वेक सेफ्टी के अंदर रखा जाएगा। और अभी जो नई बिल्डिंग बनी है उसके अंदर बिल्कुल अर्थक्वेक का जो है पूरी तरीके से ध्यान रखा गया है। तो अब अपन बात करते हैं अभी करंट बिल्डिंग के अंदर क्या चल रहा है। तो देखिए, तो करंट parliament जो है उसके अंदर मैक्सिमम सीटिंग कैपेसिटी कितनी है, 552 की है लोकसभा के अंदर, ठीक है। और मैक्सिमम 436 पर्सन जो है वो सेंट्रल हॉल के अंदर आ सकते हैं, जो अपन ने बात करी। In such situation when there are joint session, जो मैंने अभी आपको बता रहा हूं कि अगर ज्वाइंट सेशन होता है लोकसभा और राज्यसभा को, तो प्रॉब्लम है क्योंकि हमारे पास में सीट्स ही नहीं है। तो फिर हम क्या करते हैं कि जो कॉरिडोर है रास्ते का, उसके अंदर एक्स्ट्रा सीट्स जो है वो लगाई जाती है। At least 200 ad hoc temporary seats are added to the corridors during the joint session. जो मैं आपको बता रहा हूं कि जब भी ज्वाइंट सेशन होता है लोकसभा राज्यसभा का, तो एक कॉरिडोर के अंदर जो है ज्वाइंट सीट्स जो है वो लगाई जाती है। और सिर्फ यहीं पे प्रॉब्लम नहीं है, देखिए क्योंकि पुरानी बिल्डिंग है तो हर चीज छोटी है। आप कैंटीन की बात करेंगे तो कैंटीन का एरिया बहुत छोटा है, डाइनिंग हॉल का एरिया बहुत छोटा है, कॉन्फ्रेंस रूम बहुत छोटे छोटे हैं, तो प्रॉपर स्पेस नहीं था। और आने वाले टाइम के अंदर कहीं ना कहीं एमपीज बढ़ेंगे ही बढ़ेंगे, तो हमें वैसे भी एक नई बिल्डिंग चाहिए थी जहां पे हम सबको अकोमोडेट कर सकें, इसके लिए भी हमने नई बिल्डिंग बनाई। तो देखिए लिखा भी है, the minister's office and the facilities such as meeting room, dining facility, press room etcetera are inadequate, requiring temporary arrangements that are not always convenient और रिस्पेक्टफुल। देखिए रिस्पेक्टफुल भी नहीं है क्योंकि दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेटिक कंट्री है भारत, और उसकी अगर मेन जो डेमोक्रेटिक बिल्डिंग जिसको अपन संसद बोलते हैं, उस तरह के अंदर जब इस तरह की स्थिति होती है कि लोगों के पास में जगह ही नहीं है, कि ना प्रेस जो आती है उसके पास में जगह हो रही है, ना मीटिंग रूम के अंदर जगह है, तो कहीं ना कहीं देश की जो छवि है वो भी धूमिल होती है। तो इस वजह से भी हमें जरूरत थी कि एक नई बिल्डिंग बनाई जाए, और फिर इस वजह से हमने जो है एक नई बिल्डिंग का जो है अनावरण करा है। अब जब आपने ये सुना कि एक नई बिल्डिंग बन रही है, तो एक वर्ड आप काफी ज्यादा सुन रहे होंगे जिसका नाम है सेंगोल। ये अगर आपको एक स्टैचू जैसा कुछ दिख रहा है तो ये सेंगोल है। देखिए इसके पीछे भी एक बहुत इंटरेस्टिंग सी कहानी है कि सेंगोल आया क्यों, क्यों ये वर्ड हो रहा है सेंगोल सेंगोल। तो देखिए हुआ क्या, सेंगोल है क्या। तो सबसे पहली बात, सेंगोल का मतलब क्या होता है, तो सेंगोल का एक तमिल वर्ड है सेमई, इसका मतलब होता है राइटियसनेस। अब ये हिंदी में अगर आप मालूम करें तो इसका मतलब होता है धर्म। देखिए हिंदू धर्म के अंदर कभी भी ध्यान रखिएगा, धर्म हमारा जो है जाति से हम रिलेट नहीं करते धर्म को, ये बात ध्यान रखिएगा। धर्म कभी भी ऐसे नहीं है कि हमारा हिंदू धर्म है, हमारा मुस्लिम धर्म है। धर्म का मतलब भारत के अंदर होता है धारण करने वाला, ठीक है। जैसे बहुत सारे धर्म होते हैं, जैसे राज धर्म, राजा का धर्म, पितृ धर्म, पिता का धर्म। तो कहीं ना कहीं धर्म का मतलब होता है ड्यूटी, जिसको आप फुलफिल करते हो। धर्म को जो धारण करता है उसको बोलते हैं धर्म। कि अगर पिता का धर्म है कि वो अपने परिवार की जो है, अपने बच्चों की जो है रक्षा करे, उनको जो है जो फैसिलिटीज देनी हो दें, तो वो उनका पितृ धर्म है। बदले में पुत्र धर्म क्या है, तो आप उनकी रिस्पेक्ट करें, ये पुत्र धर्म है। अब धर्म का मतलब ध्यान रखिएगा, धारण जो आपकी ड्यूटी जिसको अपन बोलते हैं। तो ये जो सेंग, सेंगोल है ये किस वर्ड से बना है, सेमाई, और सेमाई का मतलब क्या होता है, धर्म। अब ये बेसिकली है कहाँ पे, स्केप्टर जो है कहाँ पे है, तो ये चोला एम्पायर का है। देखिए चोला एम्पायर के अंदर जब भी आ, आप कह सकते हैं कि हस्तांतरण होता था शक्तियों का, कि राजा जब अपने बेटे को राजा बनाता था, है ना, कि अब पिताजी की जैसे उम्र हो गई है किसी राजा की और वो अपने बेटे को नया राजा बनाएंगे, तो होगा क्या कि उसको सत्ता जो है, उसको जो एडमिनिस्ट्रेटिव राइट्स है वो हस्तांतरण करने पड़ेंगे, तो उसको एज अ सिंबल के रूप में जो है ये दिया जाता था। समझ गए कि आप उसको ये देते हैं, जैसे कि बहुत जैसे rajasthan के अंदर कल्चर है कि जब भी सत्ता का हस्तांतरण होगा तो पिताजी जो है वो अपने बेटे को तलवार देते थे, तो तलवार कहीं ना कहीं एक आइडेंटिफिकेशन थी कि अब आप उस जगह के हेड हो। तो ऐसे ही चोला एम्पायर के अंदर जो है ये जो है सेंगोल दिया जाता था। ये सेंगोल क्या था, तो ये सत्ता, सत्ता का जो हस्तांतरण हो रहा है, जो नेक्स्ट जनरेशन को जो सत्ता जारी है, उसका कहीं ना कहीं रिप्रेजेंटेशन था। और ये चोला डायनेस्टी, चोला डायनेस्टी साउथ के अंदर बहुत आपने सुनी होगी, तमिलनाडु, केरला, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और श्रीलंका तक इनका रास्ता 9 से 13वीं शताब्दी के अंदर, और काफी ज्यादा फेमस है अपनी मिलिट्री पावर्स के लिए ये चोला डायनेस्टी। तो वहां पे ये सेरेमनी करी जाती थी कि जब सत्ता का हस्तांतरण होगा, एक पुत्र जब राजा बनेगा तो एक बकायदा एक पूरा जो है सेरेमनी करी जाती थी, और उसके अंदर जो मेन राजा है वो अब नए राजा को जो है ये जो सेंगोल है ये सौंपता था। तो यही चीजें जो है हमारे यहाँ पे भी चली, और हमारे यहाँ पे चीजें सेरेमनी स्टार्ट हुई कैसे, तो ये सेरेमनी हुई जब लॉर्ड माउंटबेटन ने कहा हमारे जवाहरलाल नेहरू जी से एक, एक बहुत इंटरेस्टिंग उन्होंने क्वेश्चन पूछा कि what is the ceremony that should follow the symbol to transfer the power from British to India, Indian hands, कि अब जब हम हमारी पावर ब्रिटिश से india के हाथों में सौंप रहे हैं तो उसके लिए आपने क्या व्यवस्था करी, कोई सेरेमनी है नहीं है, क्योंकि अब डिसाइडेड हो चुका था, लॉर्ड माउंटबेटन डिसाइड कर चुके थे कि भाई भारत को हमको आजादी देनी है। तो अब जब भारत क्योंकि इतने सालों से लगातार जो है कॉलोनी था यूके की, अब क्योंकि उसकी खुद की पावर उसके पास में आ रही है, तो एक बड़ा फंक्शन सा होना चाहिए, एक सेरेमनी होनी चाहिए। और लॉर्ड माउंटबेटन ने यही पूछा जवाहरलाल नेहरू से कि भाई कोई सेरेमनी है जिसमें हम आपको ये सत्ता का हस्तांतरण करें, तो उस समय उनको समझ में नहीं आया। और उस समय पीएम नेहरू ने कंसल्ट करा किससे, तो उन्होंने करा सी राजगोपालाचारी से। और सी राजगोपालाचारी उस समय मद्रास स्टेट, या आज के टाइम पे आप कहें तो चेन्नई से ये ताल्लुक रखते थे। और इन्होंने ये हिस्ट्री बताई कि हमारे यहाँ पे जो चोला डायनेस्टी है वहां पे जब पावर का हस्तांतरण होता है तो सेंगोल जो है वो दिया जाता है। तो ये आइडिया जो है काफी अच्छा लगा, और काफी अच्छा लगा नेहरू जी को, तो उन्होंने कहा कि आप इसी तरीके की व्यवस्था जो है यहाँ पे भी करें। और उसके लिए जो है सेंगोल स्केप्टर जो है वो नेहरू जी को प्रेजेंट करा गया किसके द्वारा, तो थिरुवंदथुराई अंधीमन, अंधीमन, अंधीनम क्या है ये, तो ये 500 साल पुरानी एक मोनेस्ट्री है, इन्हों द्वारा जो इन्होंने बताया। और एक गोल्डन स्केप्टर जो है ये एक बनाया गया किसके द्वारा, तो विमुदी बगरू चेट्टी, जो कहाँ के हैं, तो बंगाल, सॉरी अपने मद्रास, जिसको अपन चेन्नई बोलते हैं, यहाँ के बड़े फेमस ज्वेलर है और ये आज भी जीवित है। अभी इनसे बात करी गई थी थोड़े टाइम पहले, आपने news के अंदर भी देखा हो, जब इनको इन्होंने उस समय को याद करा कि जब उन्होंने इस तरीके की चीजें जो है बनाई थी। तो ये चीजें हैं। अब इसके ऊपर आप देखेंगे ना तो इसके ऊपर एक बुल है जिसको अपन बोलते हैं नंदी। नंदी किसका सिंबल है, तो नंदी सिंबल है न्याय का। और इंपॉर्टेंट बात क्या है, ये हैंड क्राफ्टेड है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, ये हैंड क्राफ्टेड है। और हैंड क्राफ्टेड नंदी जो है ये इसके ऊपर बना हुआ है, जिसको अपन ने यहाँ लिखा हुआ है कि न्याय का सिंबल है, और हैंड क्राफ्टेड है जो टॉप के ऊपर लगाया है। अब हुआ क्या उसके बाद में, तो उसके बाद में इसको दिल्ली लाया गया और दिल्ली लाने के बाद में एक सेरेमनी करी गई। और सेरेमनी के अंदर हुआ क्या कि ये सेरेमनी के अंदर जो ये, जो सेंगोल जो है ये लॉर्ड माउंटबेटन ने किसको सौंपा, नेहरू जी को। और नेहरू जी ने उसके बाद थोड़े टाइम अपने घर पे रखा इसको और फिर आगे एक म्यूजियम को जो है सौंप दिया। After the receiving Sengol sceptre in 1947, Nehru kept it is in residence Delhi for some time and then he decide to donate. बाद में उसको डोनेट कर दिया गया कहां पे, आनंद भवन म्यूजियम इलाहाबाद के अंदर, जिसको आज के टाइम पे हम प्रयागराज बोलते हैं, वहां पे। अब वो वहां पे क्यों करा, तो वो म्यूजियम जो है वो इनके पिताजी श्री मोतीलाल नेहरू जी द्वारा 1930 के अंदर जो है वो उसको बनाया गया था। अब जब ये बात आई वापस के नया हम parliament बना रहे हैं, सत्ता हस्तांतरण वापस हो रहा है, तो उन्होंने कहा कि ये वापस लाया जाए और ये मोदी जी को दिया जाएगा। और ये रखा कहाँ जाएगा अब, तो ये रखा जाएगा जहां पे हमारे लोकसभा के जो स्पीकर है, जहां पे उनकी चेयर लगती है उसके पास में जो है लगा जाएगा। The Sengol sceptre remained Anand Bhavan, जो भी काफी टाइम से यहीं पे ही है। अभी 2021-22 के अंदर हुआ क्या है, तो सेंट्रल विस्टा जब प्रोजेक्ट स्टार्ट हुआ वापस, तो गवर्नमेंट ने डिसाइड करा कि इसको वापस रिवाइव करके, और क्योंकि एक हिस्टोरिकल इवेंट है तो इस सेंगोल को जो इंस्टॉल करा जाएगा कहां पे, तो new parliament building में। अब new parliament building में कहां इंस्टॉल करेंगे, तो it will be placed near the speaker seat in the new parliament building and will be accompanied by plaque that will explain its history और मीनिंग। तो इसका क्या इतिहास रहा है वो सब कुछ जो है वहां पे एक आपको चार्ट के ऊपर सब कुछ दिख जाएगा, तो ये ध्यान रखिएगा। The installation of Sengol in the new parliament building is not just a symbolic gesture but also a meaningful message, कि क्योंकि बहुत बड़ी डेमोक्रेटिक कंट्री है तो कहीं ना कहीं एक डेमोक्रेसी का मीनिंग भी जो है वो यहाँ पे जाएगा, ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। तो india की जो डाइवर्सिटी और जो पॉपुलैरिटी है वो सारी चीजें जो है इसके अंदर शो करेगी। और ये सेंगोल काफी news के अंदर चला था, तो ध्यान रखना सत्ता जो हस्तांतरण होगा उसका कहीं ना कहीं एक रिप्रेजेंटेटिव जो है ये है, ठीक है। अब जो नई बिल्डिंग बनी है थोड़ी सी उसके बारे में बात करते हैं कि नई बिल्डिंग है क्या, कितने रुपए लगे हैं, किसने बनाई है, कौन आर्किटेक्ट है, क्वेश्चन आपसे इससे ही पूछ सकते हैं, तो ध्यान रखिएगा। अब नई बिल्डिंग जो बनी है इसके अंदर कितने रुपए खर्च हुए, तो देखिए 1200 करोड़ रुपीस का जो है नए parliament बिल्डिंग बनी है। पर क्योंकि इसके अंदर बहुत सारी चीजें जो है मेजर्स का ध्यान रखा गया, सेफ्टी मेजर्स बहुत ज्यादा है, सीटिंग कैपेसिटी बहुत ज्यादा है, तो प्राइम मिनिस्टर श्रीमान नरेंद्र मोदी जी ने इसका जो है फाउंडेशन स्टोन रखा गया था कब, तो 10 दिसंबर 2020 को, और अब ये बनके तैयार हो गई है। तो कितनी कैपेसिटी है, हम बात कर रहे हैं कि पहले वाले में कैपेसिटी नहीं थी, नहीं थी, नहीं थी, तो इसमें कितनी है, तो देखिए नए कॉम्प्लेक्स के अंदर टोटल ट्रिपल एट सीट्स है लोकसभा के अंदर, और आप बात करें तो थ्री एटी फोर सीट्स है राज्यसभा के अंदर।
और काफी ओपन स्पेस है, दो सौ हजार स्क्वायर मीटर तक का जो है बैनियन ट्री जो है बरगद के पेड़ जो है वो लगाए गए हैं और काफी ग्रीनरी का यहाँ पे ध्यान रखा गया है, काफी नेचुरल लाइट्स का यहाँ पे ध्यान रखा गया है और ट्रायंगल स्ट्रक्चर के अंदर है, ये भी ध्यान रखिएगा। तो कितना इसका एरिया है, अप्रोक्स 65,000 है, 64,500 स्क्वायर मीटर का अप्रोक्स एरिया है बिल्डिंग का। और ग्रीनरी जो मैं आपको बता रहा हूँ कि आपको चारों तरफ आप देखेंगे तो इसके अंदर आपको हरियाली हरियाली दिखेगी। और अब ये बनाई किसने, तो देखिए ध्यान रखिएगा बनाने का काम किसने करा है, टाटा प्रोजेक्ट्स लिमिटेड ने। ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। मैंने काफी सारी टेस्ट सीरीज के अंदर ये क्वेश्चन देखा है, बहुत सारे चीजों के अंदर क्वेश्चन पूछा देखा है कि नई बिल्डिंग बना कौन रहा है, तो ध्यान रखिएगा टाटा प्रोजेक्ट्स बना रही है। और इसको डिजाइन किसने करा था, तो डिजाइन कंपनी का नाम है एचसीपी डिजाइंस, जो कि एक गुजरात बेस्ड आर्किटेक्चर फर्म है। इन्होंने इसका डिजाइन पूरा बनाया और उसको कंस्ट्रक्शन, कंस्ट्रक्ट करने का काम किसने करा, तो करा टाटा प्रोजेक्ट्स लिमिटेड ने। अब new parliament building जो है वो ट्रायंगुलर शेप के अंदर है, हमने बात करी, और ताकि ट्रायंगुलर शेप के अंदर क्या है कि हम स्पेस का जो है आराम से यूज कर सकते हैं और बहुत सारा अगर हमको ओपन स्पेस चाहिए तो वो भी हमको मिल जाएगा। तो क्या अब ये खुल जाएगी 28 मई से जो है इसका इनॉग्रेशन है, तो क्या आप जाके दे सकते हैं? तो देखिए आम जनता के लिए नहीं है वैसे, पर अगर आप जाना चाहें तो आपका एक कार्ड बन के आप जो है इसको विजिट कर सकते हैं। देखिए the parliament house is not open for general visit who want to take a walk in it, जैसे अपन जाते हैं पार्क वार्क में घूमने, वैसे नहीं है। You need to obtain a special visitor pass that can be obtain from the parliament security establishment. तो अगर आपके कुछ, जैसे अगर आप रिसर्च फेलो है, है ना, जैसे बहुत जने संविधान के ऊपर रिसर्च करते हैं तो वो उनको वहां पे जाना पड़ता है। तो अगर आप इस तरीके से विजिट करते हैं तो आपका एक प्रॉपर सिक्योरिटी चेकअप्स के बाद में आपको जो है वहां पे अलाउ कर दिया जाएगा। पर एक गार्डन की तरह आप घूमने नहीं जा सकते इसके अंदर ना, आपका कुछ पर्पस होना चाहिए, स्पेशल पर्पस होना चाहिए, तभी आप जाके जो है वहां पे विजिट कर सकते हैं। ठीक है, अब ये इनॉग्रेट होगी कब? तो देखिए इनॉग्रेट होने की जो डेट डिसाइड करी गई है वो डिसाइड करी गई है 28 मई। अब दो बातें निकल के आती है। देखिए 28 मई को क्या है, तो 28 मई को वीर सावरकर का जन्मदिन भी है। एक बात और ध्यान रखिएगा कि 28 मई को हम स्वतंत्र वीर गौरव दिवस भी मनाएंगे। स्वतंत्र वीर गौरव दिवस जो है ये भी मनाया जाएगा वीर सावरकर जी की बर्थ एनिवर्सरी की याद के अंदर। पहली बार मनेगा तो थोड़ा ध्यान रखना। और 28 मई का डेट चूज कराए। अब देखिए दो चीजें इसके अंदर बताई गई है। एक तो ये कि क्योंकि वीर सावरकर का काफी महाराष्ट्र के अंदर जो है इनकी पॉपुलैरिटी बहुत ज्यादा है, इस वजह से इसको चूज करा है कि वीर सावरकर जो है रेवोल्यूशनरी भी थे, तो कहीं ना कहीं उसके बारे में भी बात आ रही है। और कहीं ना कहीं ये निकल के भी आ रही है कि ये एक सिर्फ एक, एक कोइंसिडेंस है, है ना, कि सिर्फ 28 डेट डिसाइड करेगी और 28 को ही उनका बर्थ आ गया, तो ये सिर्फ और सिर्फ जो है कोइंसिडेंस है, बाकी दोनों चीजें निकल के आती है, तो ध्यान रखना। 28 मई चूज करिए। Incidentally 28 May is also the 140th birth anniversary of Veer Savarkar and he was born on 28 May 1883. In such situation there are many speculations behind the choosing May 28 for the inauguration of the new Parliament House. Some people believe that there is tremendous respect for Veer Savarkar in Maharashtra. जो भी अपन बात कर रहे थे वो, That's why May 28 has been deliberately chosen to take advantage in the politics of the state, कि अगर कहीं ना कहीं इसका एडवांटेज मिल सकता है महाराष्ट्र के अंदर। पर कुछ जने जो है ये कहते हैं while many peoples are calling it a mere coincidence, जो मैं आपको बता रहा हूँ कि सिर्फ और सिर्फ कोइंसिडेंस की बात है, पर आप वैसे भी 28 मई ध्यान रखिएगा क्योंकि स्वतंत्र वीर गौरव दिवस जो दिन मनाया जाएगा और पहली बार मना रहे हैं, तो इसलिए थोड़ा सा बात जो है वो थोड़ी सी इंपॉर्टेंट है। और इस उपलक्ष्य में मोदी जी ने क्या अभी ये घोषणा करी है, तो ध्यान रखिएगा, मोदी जी जो है इस नई बिल्डिंग के इनॉग्रेशन के तहत एक 75 रुपीस का सिक्का, 75 रुपीस का जो कॉइन है उसको जो है लॉन्च कर रहे हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा इसको भी ध्यान रखिएगा कि special 75 rupees coin to be mark new parliament buildings opening by हमारे प्राइम मिनिस्टर जो माननीय श्रीमान नरेंद्र मोदी जी हैं, वो इसको जो है लॉन्च करें 75 रुपीस का कॉइन, इसकी उपलक्ष्य के अंदर ध्यान रखिएगा। अब वीडियो अगर आपने पूरा देखा है तो आप इस क्वेश्चन का आंसर जरूर कर सकते हैं। और क्विज है, what is the name of the new parliament house, central square, central park, central vista, central house. अगर आपने वीडियो देखा तो आपको उसका आंसर जरूर होगा। आप बिल्कुल कमेंट में आप आंसर दीजिए। 24 घंटे बाद इस वीडियो के पब्लिश होने के हम एक जो इसका रियल आंसर है वो कमेंट के अंदर लिख के उसको जो है पिन कर देंगे। और उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर कोई भी आपके फीडबैक है तो आप कमेंट में बताइए ताकि हम उसको और सुधार कर सकते हैं। और अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स और ग्रुप्स के साथ में इसको शेयर करिए, और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब तो नहीं करा है तो प्लीज़ उसको भी फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए। तो अभी तो मैं आपसे अलविदा लेता हूँ, पर मिलता हूँ जल्दी एक नए और इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।